तो स्वागत है दोस्तों हमारे आज के इस रेसिपी वीडियो पे और आज हम लोग बनाएंगे chawal ka Chilla. तो chawal ka Chilla बनाने के लिए सबसे पहले चावल को 10 से 12 घंटे पानी में भिगो लेंगे और फिर इसे ग्राइंडर में या इस तरह से सिलवट्टे पर अच्छी तरह से पीसकर इसका पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने पीसे हुए चावल का पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है और इसके ऊपर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और पीसे हुए अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। धीरे-धीरे इस पर पानी को मिक्स करके बैटर को थोड़ा सा पतला कर लेंगे ताकि ये तवे या पैन पर डालते ही फैल सके। तो देख सकते हैं इस तरह से जो है चावल का बैटर हमें तैयार कर लेना है। अब बनाना इसे बहुत ही आसान है। हम एक पैन को गैस पर रखेंगे और इसे थोड़ा सा गर्म करने के बाद इसे सरसों तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो ग्रीस करने के लिए हम यहाँ पर एक कटा हुआ आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं, देख सकते हैं। आप चाहें तो ब्रश वगैरह से भी पैन पर हल्का सा तेल को ग्रीस कर लें। पैन को अच्छी तरह से ग्रीस करके गैस के फ्लेम को मीडियम आंच पर रखेंगे और बैटर को चम्मच से मिक्स करते हुए इस पैन पर थोड़ा-थोड़ा बैटर को हम डालते जाएंगे। इसे कुछ भी नहीं करना है, ये राउंड शेप में बनकर तैयार हो जाएगा खुद ब खुद, देख सकते हैं आप। और जब ये थोड़ा सा जम जाए, मतलब एक साइड से जब ये थोड़ा सा पक जाए, तब हम इसे चम्मच की सहायता से बहुत ही आसानी से पलट देंगे। दूसरे साइड से भी इसे अच्छी तरह से पका लेंगे और ये देख सकते हैं chawal ka Chilla हमारा इस तरह से बन करके आज तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये वाली रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।